पहले क्वालिफायर में केके आर का एस आर एच से मुकाबला है। एलिमिनीक्टर में आर सी बी का राजिस्थान से सामना देखें प्ले ओफ सैडियूल। कॉलकाता नाइट राजिस्थान और राजिस्थान रॉयल्स के बीच होने वाला इंडियन प्रीमियर लीग दूसार चौविस्थान का आखरी लीग मैच बारिस के कारण रद्ध हो गया है। गोवाहाटी में रविवार शांत से रुक रुक कर बारिस होती रही, रात साड़े दस बजे करीव साड़े तीन घंडे देरी से टॉस हुआ। लेकिन बारिस ने एक बार फिर फैंस की उमीदों पर पानी फिर दिया, ऐसे में दौनों टीमों को एक एक पॉइंट विले। इन पॉइंट के साथ कॉलकाता ने पहले और राजस्थान ने तीसरे इस थान के साथ फिनिस किया है। ऐसे में कॉलकाता और हैदराबाद के बीच 21 माई को एमदाबाद में कॉलीफायर वन खेला जाएगा, इसी मैदान पर 22 माई को राजस्थान और बैंगलूरू के बीच एलिमिनेटर होगा। दिन की पहली मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद ने पंचाब किंग्स को चार विकेट से हराया। इस जीत से हैदराबाद टॉप टू पर आ गई। आईपेल दूजसर चौविस का आखरी लीग मुकाबला बारिस की वज़ा से रध हो गया। यह मैच राजिस्थान रॉयल्स और कॉलकाथा नाइट राइडर्स की बीच खेला जाना था। लेकिन बारिस की वज़ा से रध हुए इन दौनों ही टीमों को एक-एक कॉइंट मिलिया। राजिस्थान पॉइंट्स टेवल में तीसरी नमबर पर रही। उसका अलिमिनेटर में रॉयल्स चैलेंजर्स बैंगलोर से सामना होगा। वहीं कॉलकाथा का पहले कॉलिफायर में सन्राइजर्स हैद्राबास से सामना होगा। राजिस्थान और कॉलकाता के बीच रविवार्फ शाम गुवाहाटी में मैच खिला जाना था लेकिन रात साड़े दस बचे तक भी मैच शुरूर नहीं हो सका इस मुकाबले के लिए देराट टॉस भी हुआ लेकिन फिर से बारिस आने की वज़ा से मैच रद्ध हो गया लह हैदराबाद दूसरे नमबर पर रही हैदराबाद नहीं 14 मैच खिले और 8 जी थे उसके पास 17 पॉइंट्स है अब ये दोनों ही टीम में पहले कॉलिफ़ार में भीड़ेंगी आईपियल दोजार चौबिस का पहला कॉलिफ़ार 20 मई को हमदाबाद के नरिंद्र मोधी स्ट 14 मैच खेले और 8 जीते एक मुकाबला रद भी हुआ हार सीवी की बात करें तो वैच चौधे नमबर पर रही उसने 14 मैच खेले और साथ जीते राजस्थान और बैंगलोर के वी चैलिंग मिनीटर मैच 22 मई को खिला जाएगा यह मुकाबला भी एहमदाबाद में आजित जाएगी पहले क्वालिफायर को जीतने वाली टीम सीधे फानल में पहुचेगी वही हारने वाली टीम दूसरा क्वालिफायर खेलेगी